बॉलिवुड में ऐसे कई स्टार्स हैं जिन्होंने आक्टिंग की शुरुआत सीधे फिल्मों से की तो कई ऐसे स्टार्स भी हैं जिन्होंने पहले टीवी सीरियल और विज्यापनों में काम किया फिर बॉलिवुड में एंट्री लीग हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसे ही बॉलिवुड के मशूर स्टार्स के बारे में चोटे पर्दे से अपने करियर की शुरुआत करने वाले शारुक खान आज बॉलिवुड के किंग खान है उन्होंने करी महनत कर ये मुकाम पाया है फिल्मों में आने से पहले S.R.K. ने 4G TV सीरिल में अभिने किया है आदित्य रॉय कपूर बेहत कम लोग ही इस बात से वाकिफ है कि आशिकी पार्ट 2 से बॉलिवुड में डेब्यू करने वाले अदित्य रॉय कपूर ने अपने करियर की शुरुआत वीजे के रूप में की थी उनका पहला शो चानल वी पर टेलिकास होता था दिपिका पादुकोन बॉलिवुड की सबसे मशूर आक्टरस दिपिका पादुकोन ने क्लोज अप के टीवी आज से अपने आक्टिंग करियर की शुरुआत की थी उस समय तो किसी ने उन्हें नोटिस भी नहीं किया था हाला कि अब मस्तानी के काफी चाहने वाले हैं विद्या बालन आप ये जानते होंगे कि विद्या को पहले प्रेक छोटे परदे के सीरिल हम पांच में मिला था लेकिन उन्होंने टीवी की दुनिया में कदम एक विज्यापन से रखा था आर्माधवन त्री इडियेट्स और रंग दे बसंती जैसी दमदार फिल्मों में शानदार किरदार निभाने वाले आर्माधवन ने भी अपने करियर के शुरुआत छोटे परदे सी की थी उनके पहले टीवी सीरियल का नाम बनेगी अपनी बात था कटरीना कैफ फिल्मों में डेब्यू करने से पहले कटरीना कैफ ने कई टीवी कमर्शिल्स में काम किया है उनकी पहली फिल्म बूम थी लेकिन उन्हें पॉपिलारिटी नमस्ति लंदन से मिली यामी गौतम आप जानते होंगे कि यामी गौतम फेमस फैरने स्क्रीम के विग्यापन से ही पॉपिलर हुई है इस एक विग्यापन के जरिये ही उन्हें पहली फिल्म विकी डोनर मिली थी हाल ही में यामे रितिक रोशन के साथ काबिल में नजराई थी प्रीती जिंटा प्रीती जिंटा का करियर लिरल साब उनके विग्यापन से शिरू हुआ था इसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा हालकि अब उन्होंने फिल्मों से दूरी बना ली है शाहित कपूर और आईशा टाकिया इन दोनों आक्टर्स के करियर की शुरुआत बाल कलाकार के रूट में हुई थी दोनों कॉम फ्लैन के टीवी विग्यापन के जरिये पहली बाल टीवी पर नजर आये थे अभी विडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी नियूस देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ, बाई बाई